दोस्तों, आपने क्रेडिट कार्ड से कितना EMI convert कर सकते हैं? फ्लिपकार्ट पे शॉपिंग करते हैं, अमेज़न पर शॉपिंग करते हैं, आप लोन लेके बैंक में ट्रांसफ़र करके EMI में Convert करते हैं, तो कितना आप EMI में Convert कर सकते हैं? मेरा एक्सपीरियंस, मेरा रिव्यू आपके लिए बहुत लाभदायक होगा। अगर आप इस वीडियो को क्लिक किए हैं, इसे पूरा देखना, क्योंकि ये वीडियो आपके काम का होने वाला है, तो आपको जरूर इससे कुछ नॉलेज मिलेगा। तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखना और आधा मत देखना। और मेरी आपसे विनती है कि वीडियो को लाइक के सपोर्ट कर देना और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब के बेल आइकन को ऑन कर देना। यहाँ पे दोस्तों क्रेडिट कार्ड से EMI convert करना बहुत आसान है और आज के टाइम में जिनके पास पॉकेट में पैसे नहीं है, थोड़ा सैलरी कम है, तो अगर उनको कोई बड़ा सामान लेने का इच्छा किया, कोई महंगी फ़ोन या उन्हें कोई सामान ना लेने की इच्छा किया या उन्हें बैंक में पैसा लेना है, वो क्या करते हैं कि Convert कर लेते हैं। इसके बाद जब पैसा पे करते हैं, जब क्रेडिट कार्ड में थोड़ा सा लिमिट आ जाता है तो फिर से निकाल के फिर से Convert कर देते हैं। इस तरीके से वो Convert करते जाते हैं, करते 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 उनके कम से ना कम आठ से दस बारह EMI हो जाते हैं। और उसमें बैंक आपको रोकता भी नहीं है कि आप रुक जाओ, आपको हम मना कर रहे हैं। बैंक तो बोलेगा भैया EMI में Convert कर लो। अगर आप चार दो से तीन ट्रांजेक्शन अगर आप EMI में Convert कर लिए, अगर आपने कोई बड़े अमाउंट जैसे मान लो दस से बीस हज़ार कोई ट्रांजेक्शन कर लिया, तो बैंक की टीम सामने से कॉल करती है, हेलो सर, हेलो मैम, आपके लिए जो है एक ऑफर है, आपने हाल ही में एक ट्रांजैक्शन किया है, क्या आप इसे EMI में Convert करना चाहेंगे? तो अगर आप उनको मना करेंगे तो आपको फोर्स करेंगे, बताएंगे करवा लीजिए, बहुत सारे बेनिफिट हैं, आपको इतना चार्ज कम लग रहा है, ऐसे ऐसे दुनिया भर की बातें करेंगे और आप लालच में आके यस कर देते हो। बट आपको ये नहीं बताते हैं कि आपके बिल में Convert करोगे तो इसमें आई G S T, G S T ये तरह तरह के चार्जेस लग के आपको दिखाएंगे, दिखाई दिए जाएंगे और आप ऐसे परेशान रहोगे। तो काफ़ी लोग इस सब चीज़ों पे आके लंबे समय तक Convert करते रहते हैं, बाद में वो डिफॉल्टर बन जाते हैं और उनके ऊपर काफ़ी कर्ज हो जाता है और इसी में चक्कर में फंस के वो क्रेडिट कार्ड का शिकार हो जाते हैं और बाद में जाके गाली देते हैं क्रेडिट कार्ड मत यूज करो, इसका मिसयूज कर लिया आपने। क्रेडिट कार्ड से आप कितना EMI Convert कर सकते हैं, आपको दिक्कत ना हो, फाइनेंशियल प्रॉब्लम ना हो, कभी आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। आप क्रेडिट कार्ड से एक या दो EMI convert करो, इससे अधिक मत करो। अगर बहुत दिक्कत प्रॉब्लम है तो तीन कर लो। आप एक से लेके तीन EMI के ऊपर कभी गलती से Convert मत करो। रीजन ये है कि आप जो तीन EMI convert करते हो, उसे मान लो अगर आपने बारह हजार रुपये का फ़ोन एक लिया, एक फ़ोन आपने लिया पंद्रह हजार का और आपने दस बारह हजार रुपया बैंक में ऐड करके ट्रांसफर कर लिया और तीनों आपने Convert कर लिया EMI में। अब आपके पैंतीस से चालीस हजार रुपये हो गए, तो पैंतीस से चालीस हजार के पीछे आप बैंक को पर मंथ कम से ना कम नौ सौ से लेके एक हजार रुपये आप बैंक को इंटरेस्ट पे करोगे। अगर आप उस अमाउंट को एक साल या दो साल के लिए कर लिए तो आप कम से ना कम आठ से नौ से एक हजार रुपये तक आप बैंक को इंटरेस्ट पे करोगे। साथ में आपके ऊपर कर्ज बढ़ेगा और आपका जो सिविल है उस पर इफेक्ट आएगा। जो आपका सिविल रैंकिंग होता है आठ पॉइंट, कभी दस पॉइंट, कभी पंद्रह पॉइंट, और रैंकिंग आपका एकदम लो होगा, एक पॉइंट दो पॉइंट ऐसे आपका रैंक करेगा, आप परेशान हो जाओगे। और कभी-कभी ये तो आपके सिविल में ये लोग अपडेट भी नहीं करते हैं, एकदम सिविल क्लियर दिखेगा, कुछ भी नहीं है, बट सिविल Increase भी नहीं होगा। तो हमेशा EMI में Convert करने का ये जो चक्कर है, आप एक से लेके तीन तक करो, कोशिश करो कि आप एक या दो ही रखो, कभी आपको लॉस नहीं जाएगा। ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, क्योंकि मेरा रिसर्च मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूं, क्योंकि मैंने जो है एक बार गलती किया था, करीबन सात से आठ EMI convert कर लिया, जो कि इतना ज़्यादा मुझे नहीं पता था। आपको बता दूं, जब आप ठोकर आपको लगेगा तभी आपको सीख पाओगे। मुझे ठोकर लगा, मैं चाहता हूं कि मुझे प्रॉब्लम हुआ, आपको प्रॉब्लम ना हो और आप इस दिक्कत में ना आएँ। बहुत सारी प्रॉब्लम होने लगी, काफ़ी सारे इंटरेस्ट बढ़ने लगे, मुझे जो है पैसे जो है अपने घर से यहाँ वहाँ से एडजस्ट करके सारे क्लोज करवा के मुझे हाथ जोड़ना पड़ा। क्यों? इसमें क्या होता है कि आपका मल्टीपल आपका कन्वर्ट EMI हो गया और सब पे जीएसटी बैंक लगा रहा है। तो हमेशा अगर आपको लोन लेना है या कोई बड़ा काम करना है तो एक फिक्स अमाउंट कर लो, उस पर आपको बेनिफिट प्राप्त होगा। तो आप शायद समझ चुके होंगे, बाकी आपकी मर्जी, क्योंकि मेरा जो रिव्यू और एक्सपीरियंस है ये शायद कोई आपको नहीं बताएगा। तो आपको समझ में आ गया तो मेरा आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, दोस्तों में शेयर कर देना, उनमें कोई भी सवाल तो कमेंट कर देना। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।